हेलो फ्रेंड, अगर आपकी फ़ोन पर भी Segment Not Active message आ रहा है तो आप किस तरीके से इसको एक्टिव करोगे, या फिर आपकी Segment Active बार बार रिजेक्ट हो रहा है तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करना, नहीं तो आपको समझने में प्रॉब्लम हो जाएगा। और इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ टिप्स दूंगा जिसको जानना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले मैं अपना angel broking एप्लीकेशन को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। आप दो तरीके से Segment Not Active को एक्टिव कर सकते हो। मैं यहाँ पर अपना बैंक की सिक्स मंथ की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डालकर एक्टिव करूँगा। अगर आपकी सिक्स मंथ की बैंक ट्रांजैक्शन डाउनलोड नहीं हो रहा है तो आप पहले थ्री मंथ का कर लो। मान लो जनवरी, फरवरी, मार्च का पहले कर लो, उसके बाद अप्रैल, मई, जून तो हो गया three month, three month, six month. तो सिक्स मंथ दोनों को जो है डाउनलोड एक एक करके कर लो। कुछ लोगों का सिक्स मंथ की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डालने के बाद भी उसका Segment Active रिजेक्ट हो जा रहा है, क्योंकि कुछ बैंकों में आप जब भी ट्रांजैक्शन की पीडीएफ डाउनलोड करते हो तब ऑटोमेटिकली पीडीएफ में एक पासवर्ड जनरेट हो जाता है। तो सबसे पहले आप अपना पासवर्ड को रिमूव कर लो, उसके बाद इसको अपलोड करो। आपकी पासवर्ड को रिमूव करने के बाद इसको अपलोड करना। एक्टिव करने के लिए ऊपर थ्री लाइन के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ऊपर आपके नाम दिखाई देगा, जहाँ पर नाम angel broking लिखा आ रहा है जहाँ पर, तो उसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। आपके नाम के ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी जो माई प्रोफाइल है ओपन हो जाएगा। आपको नीचे दिखाई देगा एक्टिव सेगमेंट, उसके पास ही आपको दिखाई देगा एक पेंसिल के आइकन, उसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। फिर से आपके पास एक नया पेज ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, एकदम से नीचे आप, आपको जो है यहाँ पर टिक मार्क दे देना है। यहाँ पर आप और भी एक तरीके से पहुँच सकते हो, उसके लिए मैं इसको काट दे रहा हूँ, हटा दे रहा हूँ इसको। हटाने के बाद आप अपना वॉच लिस्ट में आ जाओगे। आने के बाद यहाँ पर आप किसी भी एक शेयर के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, किसी भी एक शेयर के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो आपको कुछ इस तरीके से आ जाएगा। नीचे बाय लिखा रहेगा, बाय के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक्टिव दिखा रहा है। तो फिर आपको एक्टिव जो है उसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। फिर आपके पास वही सेम पेज आ जाएगा। यहाँ पर नीचे आपको टिक मार्क देने के लिए कहेगा, टिक मार्क दे दोगे तो ऑटोमेटिकली ये हट जाएगा। हटने के बाद नीचे आपको दिख जाएगा प्रोसीड टू एक्टिव, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से एक डॉक्यूमेंट ऐड करने के लिए एक ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको अपना डॉक्यूमेंट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। आप बैंक स्टेटमेंट छोड़ के और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट डाल के इसको मैं एक्टिव करूँगा। मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लूँगा सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट। आप चाहो तो दूसरा ऑप्शन भी सिलेक्ट करके इसको वेरीफाई कर सकते हो। मैं यहाँ से स्टेटमेंट डाल के मैं वेरीफाई करूँगा, तो इसके लिए मैं सिक्स मंथ की बैंक स्टेटमेंट इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा।
इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड के ऊपर करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको फाइल को सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपकी जो पीडीएफ फाइल है वो जहाँ पर भी मौजूद है वहाँ से आपको इसको सिलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ पर मेरा फ़ोन स्टोरेज के अंदर है और यहाँ पर पी पी आर क्यू इसके अंदर है, तो मैं यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद इसको ओके कर दूँगा तो मेरा फाइल जो है यहाँ पर पहुँच जाएगा। फिर प्रोसीड टू एक्टिव जो है नीचे दिख रहा होगा, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपकी फ़ोन पर एक ओटीपी आ जाएगा, तो इस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको नीचे ऑथराइज़ दिख रहा होगा, तो ऑथराइज़ के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद तीन दिन भी इसको वेरीफाई करने में लग जाता है। तो जिस दिन आप डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करोगे तो दूसरा दिन आपकी फ़ोन पर एक मैसेज आ जाएगा। मैसेज आने के एक दिन बाद आपकी Segment Active जो है वेरीफाई हो जाएगा। कभी-कभी दो से चार दिन भी टाइम लग जाता है। मैं जब अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया था उसकी तीन दिन बाद मैंने जब फिर से चेक किया तो वहाँ पर मेरे को फिर से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की जो जगह है वो फिर से ओपन हो गया था। तो मैंने वहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किया, मैंने उसको छोड़ दिया एक दिन के लिए, एक दिन के लिए छोड़ दिया, फिर ऑटोमेटिकली जो वेरीफाई हो गया। तो आपको भी डॉक्यूमेंट्स ऐड करने की जगह दो से तीन दिन बाद आपको दिखा रहा है तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट्स ऐड मत करना, आप एक से दो दिन वेट कर लेना, देखना आपकी जो Segment Active है वो वेरीफाई हो जाएगा। मेरा वीडियो देखने के बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना, मैं आप लोगों की मदद करने की कोशिश करूँगा। आप लोग अपना कीमती टाइम बर्बाद करके मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत ही बहुत ही धन्यवाद।